हेलो गाईज एन वेल्कम बाक तु माई यूट्यूब चैनल तो मैं आज आपके लिए कैंडल मेकिंग का वीडियो लेके आई हूँ और मैं उसमें प्रोड़क्ट भी दिखाऊंगी जो मैंने फ्लिपकार्ट से कैंडल मेकिंग किट ओर्डर किया था तो यह हमारा कैंडल मेकिंग सेट था जो मैंने 350 रुपीज में ऑर्डर किया है प्रड़क्ट का लिंक मैंने नीचे डिस्क्रिप्षिन बॉक्स में दे दिया है और यह प्रड़क्ट मैंने फ्लिपकार्ट से ओर्डर किया था तो गाइस इस कित में मुझे 200 ग्राम्स कैंडल वाक्स मिला था जो मुझे ऐसे पीसे में रिसीव हुआ है जिसको हम अभी थोड़ी दिर में मेल्ट कर लेंगे तो गाइस आप देख सकते हैं मैंने वाक्स को मेल्ट कर लिया है यह आपको धियान रखके कैफुली मेल्ट करना है इस कित में हमें ऐसे छोटे-छोटे टी-लाइट होल्डोस भी मिले थे जिसमें हम वाक्स मेल्ट करके कैंडल बनाएंगे और इसमें हमें अराउंड 20-25 ऐसी विक्स रिसीव हुई है जिसको हम हिंदी में बत्ती बोलता है तो चलिए गाइस हम बनाना स्टार्ट करते हैं हमारी कैंडल दीरे-दीरे करके हम इसे मेल्टेड वाक्स को इस होल्डर में डालते जाएंगे उपर तक हमें इसे पूरा फि विक्स मिली थी वह हमें उसके उपर लगा देनी है एक दम अंदर तक उसके नीचे के अल्यूमीनियम की छोटी सी प्लेट है जिससे वह एक जगा स्टेबल रहती है अब हमें इसके ठंडे होने तक का वेट कर लेना है तो गाइस जो पिछली कैंडल हमने बनाई थी वह बिल तो मैंने कलर भी आइड कर दिया है तो अब हम कलरफुल कैंडल बनाएंगे अब हम धीरे-धीरे करके इसमें वैसे ही वाक्स डाल लेंगे और अब हम इसमें विक्स डाल देंगे और इसके ठंडे होने तक का वेट कर लेंगे तो देखें गाईज हमारी कैंडल्स ठंडी होने के बाद कुछ ऐसी दिख रही थी और ये सब कुछ सच में बहुत ही प्यारा लग रहा था जो ये मेरे पास फ्लार्स वाला सेट है ये भी मैंने ऑनलाइन ही ओर्डर किया था इसका लिंक भी मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में आपको दे दूंगी अगर आपको चाहिए तो आप वहां से जाके प्रोड़क्ट और कर सकते हैं और मैंने किसकी अलग से भी वीडियो बना रखी है वो भी आप जरूर देखिए इस पूरे कैंडल मेकिंग प्रोसेस में बस आपको एक चीज का ध्यान रखना है कि वाक्स बहुत जल्दी अगर आप मेल्ट करके लाते हैं तो जल्दी ठंडी होके जमने लग जाती है तो आपको यह पूरा प्रोसेस जल्दी जल्दी में करना होता है थोड़ा मैंने कैंडल मेकिंग होल्डर का level करें दील इस पंड को सकते हैं और अगर आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक शेर और कॉमेंट करना न भूले और अगर आप मेरे शानल पर नए हैं तो सब्सक्राइब का बटन भी जरूर दबाए थांक यू